हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं हिस्ट्री का sixth chapter, that is entertainment and history. काफ़ी दिनों से मैंने वीडियो नहीं डाले तो मुझे बहुत सारे कमेंट आए कि रिमेनिंग चैप्टर्स को आप कब पढ़ाओगे, तो इसलिए मैं आज आपके सामने हाजिर हूँ सिक्स्थ चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए। और जल्द ही हम लोग पूरे हिस्ट्री को कंप्लीट कर देंगे। आफ्टर that सिर्फ हम लोगों का दो ही सब्जेक्ट बचेगा, अलजेब्रा और ज्योमेट्री, तो उसे भी हम लोग जल्द से जल्द ख़त्म करेंगे। तो फ़िलहाल मैं हिस्ट्री का सिक्स्थ चैप्टर शुरू करने जा रहा हूँ, Entertainment and history. तो दोस्तों Entertainment मतलब क्या होता है? तो Entertainment को नॉर्मली हम लोग हिंदी में बोलते हैं मनोरंजन। मतलब कि वो चीज़ें जो हम लोगों को हैप्पीनेस देती हैं, जो हम लोगों को, आ, हम लोगों के दिमाग को, हम लोगों के मन को रिफ़्रेश कर देती हैं, उसे हम लोग बोलते हैं Entertainment. और उन चीज़ों को जो हमें हैप्पीनेस देती हैं और दिमाग को रिफ़्रेश करती हैं, वो उसका सोर्स होती हैं, स्रोत होती हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे Entertainment की क्या ज़रूरत है, why do we need entertainment. After that we will learn about the folk theatre, then Marathi theatre, then Indian film history industry, after that entertainment and professional opportunities, that is a common part in all the chapters. तो लगभग हर चैप्टर में हम लोग प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में पढ़ते ही हैं। तो in this chapter we will also study about that. तो things that help refresh our mind and give a feeling of happiness are the source of entertainment. जैसा मैंने बताया, various hobbies, games, drama, film, writing, reading etcetera are the sources of entertainment. तो बहुत सारी जो लोगों की अलग-अलग हॉबीज़ होती हैं, आदतें होती हैं, जो उनके गेम्स होते हैं, आउटडोर हो इंडोर हो, सिर्फ मोबाइल वाले नहीं, बाकी सब भी games, drama, film, writing, reading, drama को देखते हैं और फिल्म को देखते हैं, राइटिंग करते हैं, रीडिंग करते हैं, तो ये सब लोगों की हॉबीज़ होती हैं। तो ये सब सोर्स ऑफ Entertainment है। Now why do we need entertainment? Entertainment की आखिर ज़रूरत क्या है? तो healthy entertainment of excellent quality is essential for the healthy growth of one's personality. अगर एक हेल्दी Entertainment मिला, हेल्दी मनोरंजन मिला, एक्सीलेंट क्वालिटी का, गुड क्वालिटी का, तो ये ज़रूरी होता है एक हेल्दी ग्रोथ होने के लिए एक की पर्सनैलिटी का, एक का व्यक्तिमत्व। अगर उसकी पर्सनैलिटी को थोड़ा सा अच्छा बनाना है, उसके दिमाग को रिफ़्रेश रखना है, तो हेल्दी Entertainment रख मिलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उस, उसकी वजह से हम लोग अपना थोड़ा सा स्ट्रेस को भूल जाते हैं। Entertainment keeps our mind lively and fresh. हमारे मन को वो एकदम फ्रेश रखता है, स्वच्छ रखता है। माइंड मतलब होता है हम लोगों का मन। It may also make feel, it may also make us feel more physically energetic. मतलब कि जब भी हम लोगों को थोड़ा बहुत Entertainment मिलता है तो हम लोगों का जो मेंटल स्ट्रेस होता है वो कम हो जाता है, और एक बार मेंटल स्ट्रेस कम हुआ तो हम लोगों का जो फिजिकल एनर्जी होता है वो बढ़ जाता है।
So eventually our efficiency at work improves. और एक बार अगर हमें फिजिकली ज़्यादा एनर्जेटिक फील करने लगते हैं तो उसके बाद जो हम लोगों की एफिशिएंसी है, जो हम लोगों की कैपेसिटी है काम करने की, वो भी इम्प्रूव हो जाती है, हम और भी लगन से काम करने लगते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप लोगों के स्टडीज़ चल रहे हैं और एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो एग्ज़ाम आते समय आप लोगों को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होगा, तो उस समय आप लोग कम पढ़ाई करोगे। आप लोगों ने अज्यूम भी किया होगा कि जब स्कूल शुरू होता है तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा मन लगा के पढ़ते हैं, but as the exam approaches, जैसे जैसे एग्ज़ाम आने वाला रहता है वैसे वैसे हम लोगों का जो स्टडी रेट होता है वो कम होते जाता है और एग्ज़ाम टाइम पे हम लोग बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं। और ये पढ़ने वाले बच्चों का होता है, और जो नहीं पढ़ते हैं ज़्यादा वो लोग एग्ज़ाम टाइम पे एकदम दिन रात पढ़ते हैं, बट उसका कोई बेनिफिट नहीं होता है। तो इसीलिए हम लोगों को शुरुआत से ही पढ़ना चाहिए। So in India many festivals pursuing hobbies and games help in personality development. अगर हम लोग हॉबीज़ को परस्यू करेंगे डिफरेंट डिफरेंट और गेम्स को खेलेंगे तो हमारी पर्सनैलिटी भी डेवलप होगी। मैं पबजी या फिर सीओडी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ आउटडोर गेम्स की, जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, और इंडोर गेम्स की, जैसे चेस हो गया, कैरम हो गया, ये सब games. In India many festivals, sports, dance, music etcetera were developed as form of entertainment since ancient time. Ancient time से दोस्तों, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा पुराने समय से इंडिया में बहुत सारे फेस्टिवल्स हैं, स्पोर्ट्स हैं, नृत्य हैं, म्यूजिक हैं, गीत संगीत, ये सब डेवलप हुए हैं Entertainment के फॉर्म की तरह। इन सभी को अगर हम लोग देखें तो ये Entertainment के फॉर्म्स है, उसके रूप हैं। There are varied forms of entertainment available in the modern period as well. और एंशियंट टाइम में जब इतना ज़्यादा फॉर्म्स अवेलेबल थे तो मॉडर्न टाइम में कितने ज़्यादा फॉर्म्स अवेलेबल होंगे। Entertainment can be classified into two categories, active and passive. Entertainment को हम लोग दो कैटेगरीज में क्लासीफाई कर सकते हैं, एक एक्टिव, एक passive. Active entertainment anticipates an individual's mental physical participation. Active party, active मतलब कि आप उस चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हो, आप उस नृत्य को कर रहे हो। और पैसिव मतलब ऑडियंस हो गए आप, पैसिव मतलब आप देख रहे हो, एक्टिव मतलब आप कर रहे हो। तो एक्टिव Entertainment मतलब कि जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और आप पैसिव हो क्योंकि आप वहाँ पे देख रहे हो सिर्फ। Practicing of handicraft and participating in sport activities are example of active entertainment. Watching a sport match और लिसनिंग टू म्यूजिक और watching a movie are example of passive entertainment. जैसे आप लोग इस समय पैसिव Entertainment मतलब कि आप लोग मुझे सुन रहे हो, सिर्फ आप एक ऑडियंस हो, और मैं एक्टिव Entertainment कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। In this type of entertainment we are not actual participation but only viewer. आप कौन हो? एक व्यूअर हो। Folk theatre, puppetry. Folk theatre मतलब कि जो लोक थिएटर हुआ करता था उसकी बात करते हैं। तो कठपुतलियों से जैसे लोग पहले के टाइम पे काम किया करते थे तो वो हम लोग पढ़ते हैं।
Remains of clay doll have been found in the excavation of archaeological sites of Harappan civilization as well as sites in Egypt and Greece. तो पुराने टाइम पे जो क्ले डॉल्स बनाया करते थे, उनके जो रेमिनेंट्स थे, उनके जो इम्प्रेशंस थे और या फिर उनके जो कोई बहुत पार्ट थे, वो पाए गए हैं कई सारे एक्सकवेशन में। तो जैसे जैसे लोग एक्सकवेशन करते हैं आर्कियोलॉजिकल साइट्स पे, हड़प्पा या फिर इजिप्ट के और ग्रीस पे, हड़प्पा, इजिप्ट और ग्रीस पे हम लोगों को कई सारे क्ले डॉल्स के रिमेन्स मिले हैं। मतलब वो क्ले डॉल्स थोड़ी बहुत टूटी हुई थी but still they are but उसके अलावा भी वो अच्छी थी, भले ही थोड़ी बहुत टूटी थी बट आ, उनके जो पार्ट्स थे उनसे हमें पता चलता था कि एंशियंट टाइम पे भी लोग क्ले डॉल्स बनाया करते थे और उनसे खेला करते थे। और इसीलिए ऐसा लोग अंदाज़ा मारते हैं it is possible that they were used as a puppets. इसीलिए लोग ऐसा सोचते हैं कि उन्हें कठपुतली की तरह इस्तेमाल किया जाता होगा पहले के टाइम पे। In ancient India material like wood, leather, wood, wool, leather, horns and ivory were used to make puppets. Ivory मतलब हाथी का दांत। तो ये सब चीज़ें पहले के टाइम पे यूज हुआ करती थी पपेट्स को बनाने के लिए। और ये कैसे पता चला? क्योंकि जो क्ले डॉल्स पाए गए थे उनके ऊपर रिसर्च हुई तो पता चला कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें का इस्तेमाल हुआ है। तो इस तरीके से आप लोग सोच सकते हैं कि पहले के टाइम पे भी मॉडर्नाइजेशन था। हम लोगों के लिए वो एंशियंट है, बट एंशियंट लोगों के लिए वो मॉडर्न था। जैसे हम लोग समझते हैं कि हम लोगों का मॉडर्न टाइम चल रहा है, बट आने वाली जनरेशन जब नए नए इन्वेंशंस होंगे तो वो समझेंगे कि हम लोगों का टाइम मेडिवल था या एंशियंट था, उन लोगों का टाइम मॉडर्न रहेगा। The Kathputli, a traditional art of puppetry in India, has two styles. कठपुतली की कितनी स्टाइल्स हैं? दो स्टाइल्स हैं। एक वो स्टाइल जो राजस्थान में डेवलप हुई और एक वो स्टाइल जो सदर्न रीजन्स में डेवलप हुई इंडिया के। The artist who stage Kathputli shows are found in Uttar Pradesh, Maharashtra, Rajasthan, Assam, West Bengal, Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka and Kerala. तो वो आर्टिस्ट जो लोग कठपुतली शोज किया करते थे वो इन सभी स्टेट्स में पाए जाते हैं। Role of the narrator known as Sutradhar is very crucial in the success of Kathputli stage show. जो नरेट किया करता था, मतलब कि कठपुतली की आवाज़ में जो बोला करता था और कठपुतली को जो चलाया करता था, उसका रोल इसमें बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हुआ करता था। The stage for this puppetry show is quite small but the puppetry puppeteers use light and sound effects in an ingenious way. Shadow puppet, hand puppet, wooden puppet and string puppet are used in the Kathputli shows. So guys, this is very important. You should know that the types of puppet, types of puppet have been already came in the exam. Uh, board exam में आ चुका है। तो चार टाइप्स कौन कौन से? Shadow puppet, hand puppet, wooden puppet and string puppets. अब बात करते हैं दशावतार थिएटर। दशावतार थिएटर मतलब इसमें कि टेन कैरेक्टर्स रहा करते थे। ये एक फोक थिएटर था महाराष्ट्र में और इसमें लॉर्ड विष्णु की जो टेन इनकारनेशन थी उसके बारे में इसमें बताया गया है।
तो ये बोर्ड एग्जाम में आ चुका है पैराग्राफ के फॉर्म पे और आपको इसमें लिखना था। तो Dashavatara is a part of the folk theatre in Maharashtra. Maharashtra के लोक थिएटर का ये एक पार्ट था। Dashavatara shows are presented in the region of Konkan and Goa after harvesting season is over. एक बार हार्वेस्टिंग सीजन जो हुआ करता था वो ख़त्म हो जाता था, तो ये सब शोज़ हुआ करते थे ताकि लोग थोड़ा रिलैक्स हो जाए। स्टोरी जो इसमें रहा करती थी वो लॉर्ड विष्णु के दस इनकारनेशन पे रहा करती थी। तो उनके जो दस इनकारनेशन थे वो भी आपको बोर्ड में आ सकता है, उसमें छः दिया रहेगा, चार आपको लिखना रहेगा। तो इसमें मत्स्य, कूर्मा, वराह, नरसिम्हा, वमान, परशुरामा, राम, कृष्ण, बुद्ध, कालकी, ये इनके दस इनकारनेशन थे। At the beginning of the show Sutradhar the narrator invokes Lord Ganesha the destroyer of obstacle obstacles. तो शुरुआत में इस शो इस शो की शुरुआत कैसे हुआ करती थी कि जो नरेटर रहा करता था वो लॉर्ड गणेशा का जो नाम रहता था उसको लेते थे और फिर उसके बाद जो विघ्नहर्ता उन्हें हम लोग बोलते हैं डिस्ट्रॉयर ऑफ ऑब्स्टिकल्स, तो विघ्न को हटाने वाले उनका जो नाम लिया करते थे और एक बार प्रेयर समाप्त हो जाती थी तो उसके बाद ये शो शुरू हुआ करता था। The method of acting makeup costumes in Dashavatara shows is set by the tradition. तो दशावतारा शोज में जो ट्रेडिशन रहा करता था उसके हिसाब से ही कॉस्ट्यूम वॉस्ट्यूम को सेट किया जाता था। ये शो जो रहता था वो ज़्यादातर म्यूजिकल रहता था, इसमें ज़्यादा डायलॉग्स नहीं हुए करते थे, बट कभी-कभी ऐसा होता था कि थोड़े बहुत स्पॉन्टेनियस मतलब ऑन the spot dialogues हुआ करते थे। The character representing gods use wooden mask. जो कैरेक्टर्स गॉड को रिप्रेजेंट करते थे वो वुडन मास्क मास्क का यूज़ किया करते थे। The shows end by breaking dahi handi. Dahi handi को फोड़ कर शो एंड हुआ करता था। और दही हंडी क्या होता है, एक अर्दन पॉट होता है जिसमें कर्ड भरा रहता है, कर्ड भरा रहता है और followed by aarti singing praise of the god. God की तारीफ को सिंग करते हुए इसे ख़त्म किया जाता है। In the eighteenth century Shyamji Naik Kale started a phad of Dashavatara artist which used to perform all over Maharashtra. तो एटीन्थ सेंचुरी में श्याम जी नाइक काले जो थे उन्होंने एक फड़ शुरू किया दशावतारा का, दशावतारा आर्टिस्ट का। फड़ मतलब हो गया आपका एक ग्रुप, एक ग्रुप रहता है जो सभी चीज़ों को परफॉर्म करता है। तो फड़ मतलब हो गया आपका ट्राउप, एक ग्रुप ऑफ पीपल, आप लोग यहाँ पे नीचे देख सकते हैं। तो उन्होंने ऐसा ही एक ग्रुप शुरू किया दशावतारा का जो कि पूरे महाराष्ट्र में घूम घूम कर शोज़ को किया करते थे। विष्णुदास भावे जो कि फाउंडर थे, पायोनियर मतलब फाउंडर थे महाराष्ट्र मराठी थिएटर के, उन्होंने माइथोलॉजिकल प्लेस को कई बार किया, कुछ कुछ मॉडिफिकेशंस लाके दशावतारा स्टाइल में। मतलब कि वो स्टाइल जो थी वो दशावतारा स्टाइल ही थी, बट उसमें थोड़े बहुत बहुत चेंजेस लाए और फिर उसको माइथोलॉजिकल प्लेस को प्रेजेंट किया। Thus the origin of the Marathi theatre can be traced in Dashavatara tradition. इसीलिए जो ओरिजिन है, जो उसके सीड्स हैं, जो उसकी फाउंडेशन है, उसको हम लोग दशावतारा ट्रेडिशन में ट्रेस कर सकते हैं।
अब बात करते हैं भजन की। भजन आप लोग जानते हैं, डिवोशनल सॉन्ग्स को, भक्ति गीत को गाना, उसे हम लोग बोलते हैं भजन। आ, कोई भी गीत अगर हम लोग गाते हैं भगवान की तारीफ़ में या फिर भगवान का नाम बार बार जपते हैं कुछ इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल करके, जैसे ताल हो गया, मृदंगम हो गया, पखावज हो गया, इसे हम लोग बोलते हैं भजन। भजन जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है चक्री भजन, एक होता है सोंगी भजन। चक्री भजन मतलब कि डिवोटीज़, चक्री भजन में क्या होता है, चक्री मतलब गोल गोल, तो इसमें जो डिवोटीज़ रहते हैं, जो भक्त रहते हैं, वो गोल गोल घूमते हैं और गाने को लगातार गाते हैं बिना ब्रेक के, सर्कुलर फैशन में घूमते रहते हैं वो लोग। और सोंगी भजन हो गया हम लोगों का singer actor act as a devotee and deliver dialogues in the form of devotional songs. मतलब आप लोगों ने सुना होगा कि कुछ लोग क्या करते हैं, अपनी बातों को गा गा कर बोलते हैं, तो उसी तरीके से सोंगी भजन हुआ करता था। इसमें जो एक्टर रहा करते थे वो अपने डायलॉग्स को गाने के फॉर्म में बोला करते थे। शायद आप लोगों ने नहीं सुनी होगी, बट मैंने जो बूढ़े लोग होते हैं, ओल्ड पीपल होते हैं, उनसे मैंने कई सारी कहानियाँ ऐसी सुनी हुई हैं जिसमें वो क्या करते हैं, गा गा के अपने डायलॉग्स को बोलते हैं। आप लोगों ने किसी कॉमेडी शो में भी देखा होगा, कार्टून्स में भी देखा होगा ऐसे लोगों को। तो वो सोंगी भजन होता है जिसमें डायलॉग्स को गा गा के बोला जाता है। Tukdoji Maharaj introduced a new form of bhajan known as Khanjiri bhajan. दो भजन हो गए पार्ट्स, चक्री भजन और सोंगी। अब आता है तुकड़ोजी महाराज का Khanjiri bhajan. In the North India the bhajans composed by Sant Tulsidas the great poet, Surdas, Saint Mirabai, Sant Kabir are very popular. इन चारों के जो भजन रहा करते थे वो उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रहा करते थे नॉर्थ इंडिया में, नॉर्दर्न पार्ट में, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, आसाम, ये सभी जगहों पे। Composition of Puran Purandardas, Kanakdas, Vijaydas, Bodhendra Guruswami, Tyagaraj etcetera are sung in Karnataka. तो इन सभी की कंपोजिशंस को कर्नाटक में गाया जाता था। In Gujarat Saint Narsi Mehta gave momentum to the Bhakti movement. In Maharashtra Saint Namdev supported the tradition of bhajan kirtan through the tradition of Warkari sect. Warkari sect के तहत इन सभी ने इस चीज़ को सपोर्ट किया। Sect developed a glorious tradition of bhajan kirtan. Warkari sect जो था उसने एक ग्लोरियस ट्रेडिशन को सेट किया भजन कीर्तन का। और यहाँ पे हम लोगों को थोड़े से कूल फैक्ट दिए गए हैं। कीर्तन के जो ट्रेडिशंस होते हैं वो दो होते हैं, एक नारदिया जिसको हम लोग हरिदासी भी बोलते हैं, और एक Warkari. Warkari Haridasi kirtan is also solo performance, इसमें एक ही लोग रहते हैं। इसमें दो पार्ट होते हैं, पूर्वरंग और उत्तरंग। नमन मतलब कि गॉड को प्रेस करना, और निरूपणाचा अभंग, इसमें एक कंपोजिशन गाते हैं जो कि मेन थीम को लीड करते हुए जाते हैं। और एक होता है निरूपण। निरूपण मतलब कि मेन थीम को एक्सप्लेन करना। Comprise the Purvarang, narration of a story to illustrate the main theme comprise Uttarang. In the in the Warkari Kirtan collective participation is more important. Warkari sect जो रहते हैं उसमें कलेक्टिव पार्टिसिपेशन होती है, मतलब कि ग्रुप में लोग पार्टिसिपेट करते हैं और उसके बाद शोज़ को करते हैं। The player of a cymbals also plays an important part along with the kirtankar. जो सिम्बल्स के प्लेयर होते हैं वो भी इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कीर्तनकार के साथ। During the independence movement a new type of kirtan was developed known as Rashtriya Kirtan. Independence के टाइप पे ये नया कीर्तन डेवलप हुआ था जिसको हम लोग बोलते थे राष्ट्रीय कीर्तन। अंडरलाइन कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It place it places more importance on creating awareness by narrating the life stories of great leaders. So Rashtriya Kirtan में होता क्या था, इसमें हम लोग जो ग्रेट लीडर्स थे जिन्होंने इंडिपेंडेंस के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया, उनकी जो लाइफ स्टोरीज थी, उनके जो स्ट्रगल्स थे, उनकी जो आ, मतलब कोशिशें थी, उन सभी चीज़ों को इसमें डिस्क्राइब किया जाता था, नरेट किया जाता था, ताकि लोगों के मन में अवेयरनेस आए इनकी इम्पोर्टेंस के बारे में। तो the tradition of Rashtriya Kirtan was started by Dattopant Patwardhan of Wai in Maharashtra. Dattopant Patwardhan जो थे, इन्होंने ही इस चीज़ को स्टार्ट किया था महाराष्ट्र में। Members of the Satyashodhak Samaj founded by Mahatma Jyotirao Phule also used kirtan as a medium of creating social awareness. जो सत्य शोधक समाज के मेंबर्स रहा करते थे और इस समाज को पाया था, खोजा था महात्मा ज्योतिराव फूले ने, इन्होंने भी कीर्तन का यूज किया करते थे सोशल अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए। Style of kirtan by Saint Gadge Maharaj resemble closely to Satyashodhak style of kirtan. He used to throw light on issues like abolition of caste, cleanliness, de-addiction etcetera. तो इन सभी चीज़ों को वो कंसिडरेशन में लेके इन सभी चीज़ों को ख़त्म करने के लिए आ, जो ये कीर्तन किया करते थे ताकि इन सभी चीज़ों को वो ख़त्म कर सके, इन सभी इश्यूज़ को सॉल्व कर सके। अब कीर्तन की ही बात करते हैं। Traditionally Narad Muni supposed to be the founder of kirtan से ट्रेडिशन। कीर्तन जो ट्रेडिशन है इसके फाउंडर हम लोगों को, मतलब हम लोगों को मालूम नहीं है, बट हम लोग ऐसा सपोज करते हैं, ज़्यादातर लोगों का यही कहना है कि नारद मुनि ही इसके फाउंडर थे। Saint Namdev is known as the first kirtankar of Maharashtra. Saint Namdev कौन थे? पहले कीर्तनकार थे महाराष्ट्र के। Most important point, please underline it. Other saints helped to the traditions to flourish. बाकी सारे सेंट्स ने भी इस ट्रेडिशन को फ्लरिश करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प किया। The kirtankar is also known as the Haridas और Kathekari Bua. He has to dress in a traditional way. He needs to train himself in oratory, singing, musical Instruments, dance and humour. तो ये अपने आप को ड्रेस किया करते थे ट्रेडिशनल वे में, अलग ही कपड़े पहना करते थे और अपने आप को ट्रेन किया करते थे ताकि वो एक्ट को अच्छे से परफॉर्म कर सके। He needs to be very well informed. Kirtan is performed in a temple और in the presence of the temple. ज़्यादातर कीर्तन कहाँ पे परफॉर्म किया जाता है? किसी भी मंदिरों में। Lalit. Lalit is an old form of entertainment in Maharashtra. It belongs to the tradition of Naradiya Kirtan. It is quite popular in Goa and Konkan. तो ललित जो है ये एक ओल्ड फॉर्म है Entertainment का महाराष्ट्र में। ये नारदिया कीर्तन के ट्रेडिशन को ही बिलोंग करता है और ये आज भी पॉपुलर है गोवा और कोंकण में। During the performance of Lalit on the occasion of religious festival, it is presumed that the presiding deity of that festival is present on the throne and then she is invoked for fulfillment of a desire. The invocation continues as followed. तो इस परफॉर्मेंस के दौरान कुछ चीज़ों को इन्वोक किया जाता था, तो वो इन्वोक हम लोगों को यहाँ पे दिया गया है। Let everybody be granted for their desire. Let entire village live in happiness till we perform next Lalit. Let the internal clashes vanish with this performance of Lalit. Let nobody's mind be spoilt with prejudice. Let all transaction happen with clear mind. Let the community's behaviour be pious. मतलब कि इसमें क्या कहते हैं, let everybody be granted their desire, जो भी उन लोगों को चाहिए वो उन लोगों को मिले। पूरा विलेज तब तक हैप्पीनेस तक रहे जब तक हम लोग नेक्स्ट ललित परफॉर्म करें, क्योंकि जब नेक्स्ट ललित परफॉर्म करेंगे फिर यही बात कहेंगे तो हैप्पीनेस कंटिन्यू रहेगी और जो इंटरनल क्लैशेज हैं, जो घर घर के झगड़े हैं, वो ख़त्म हो जाएं ललित के परफॉर्मेंस के बाद। किसी का भी मन स्पॉइल्ड ना हो, कोई भी ट्रांजेक्शन हो वो क्लियर माइंड से हो और कोई भी कम्युनिटी का बिहेवियर अच्छा हो हमेशा। The Lalit is performed in a theatrical style. इसको थिएटर के स्टाइल में परफॉर्म किया जाता था। Stories of Krishna, Rama and great devotees are presented during the performance. तो जो कृष्ण, राम और बाकी सारे जो डिवोटीज़ हैं, इनकी कोई भी एक शॉर्ट स्टोरी उठाई जाती थी और उसको यहाँ पे परफॉर्म किया जाता था। Few text of Lalit are available in Hindi as well. Lalit forms a part of the backdrop of modern Marathi theatre. तो कुछ कुछ टेक्स्ट जो है ललित के वो हिंदी में भी अवेलेबल हैं आज और मराठी में ही नहीं है सिर्फ। तो मराठी थिएटर में इनके बैकड्रॉप को भी फॉर्म होता है ललित। भरुत, अब बात करते हैं भरुत की। Bharud can be described as a metaphorical song that that has spiritual and ethical lesson. तो भरुद जो होता है एक मेटाफोरिकल सॉन्ग होता है जिसके कुछ स्पिरिचुअल और एथिकल लेसन्स होते हैं। Bharud is comparable to the style of a road show. Bharud जो होता है वो एक रोड शो की तरह होता है। रोड पे कहीं पे भी ये शो किया जाता है, जो भी रोड शो किए जाते हैं उससे हम लोग भरुद को कंपेयर कर सकते हैं। मतलब भरुद ज़्यादातर किसी भी रोड शो के सिमिलर हुआ करता है। रोड शो की बात करें तो कोई भी चीज़ जैसे सेव गर्ल सेव एजुकेट गर्ल, तो ये सभी जो चीज़ें हुआ करती थी इसमें रोड शो हुआ करते थे, लोग सड़क पर जागरूकता फैलाया करते थे। तो उसी तरीके से भरत को हम लोग कंपेयर कर सकते हैं। जो भरुद है वो संत एकनाथ जो भरुद को कंपोज किया करते थे वो बहुत ही पॉपुलर है महाराष्ट्र में। क्योंकि क्यों पॉपुलर है वो आप लोगों को गिव रीज़न में पूछा है पीछे, तो we should learn from here. क्योंकि उसमें जो सब्जेक्ट्स है उसकी एक वाइड रेंज है और उसकी ड्रामेटिक क्वालिटी, उसमें इजी रिदम्स हैं, ह्यूमर भी है, थोड़े थोड़े से ह्यूमर भी है उसमें, हँसी भी है। सेंट एकनाथ जो भरुद को कंपोज किया करते थे उनका एक ही पर्पस था कि लोगों को पढ़ा सके और उन्हें अवेयर कर सके वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ के बारे में। अब बात करते हैं तमाशा। तो तमाशा is a Persian word, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है तमाशा क्या होता है, आए दिन स्कूलों में होते रहते हैं। तो तमाशा एक पर्सियन वर्ड है, इसका मतलब होता है एक pleasing sight. Tamasha developed as an independent art form in the eighteenth century by absorbing various traits of folk theatre and classical art. ये कब डेवलप हुआ था? ये डेवलप हुआ था एटीन सेंचुरी में। There are two types of traditional tamasha. अगर हम लोग बात करें तो दो टाइप के तमाशे हैं, एक संगीत बारी और एक ढोलकीचा फड़। ढोलकीचा मतलब कि फड़ मतलब मैंने बताया आपको एक group. Dance and music are more important than drama in a sangeet bari. संगीत बारी की बात करें तो इसमें ड्रामा से ज़्यादा इंपॉर्टेंस म्यूज़िक को दिया जाता था और डांस को, क्योंकि इसका नाम ही है संगीत, तो music. Tamasha with drama is the main part was developed later. It include it included wag, the dramatic part little later. Wag became very lively and entertaining because of its spontaneous humour. तो वैग क्या था, एक डिफरेंट टाइप का ड्रामेटिक पार्ट था, तो ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया उसके बाद, क्योंकि इसमें स्पॉन्टेनियस ह्यूमर हुआ करता था, बहुत ही ज़्यादा हँसी हुआ करती थी और आप लोग जानते हैं कॉमेडी शोज़ बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। The show begins by singing the praise of Lord Ganesha known as Gan. तो इसमें किस तरीके से शुरुआत हुआ करती थी, लॉर्ड गणेशा की तारीफ़ों में जो गीत गाया जाता था उन गीतों को गाकर प्रेयर करके इन चीज़ों को शुरू किया जाता था और उसके बाद गवलन के प्रेजेंटेशन से शुरू होता था। और जो दूसरा पार्ट है तमाशा का, उसमें वैग को प्रेजेंट किया करते थे, जिससे थोड़ा लोगों को हँसी भी आए। The popular plays like Ichha Majhi Puri Kar, अ, मतलब कि इसमें इच्छा माझी पूरी कर और गाढ़वाचे लग्न, गधे की शादी, ये सब एग्जाम्पल हैं मॉडर्न फॉर्म ऑफ तमाशा के। अब बात करते हैं पोवाड़ा की। Powada is a dramatic narration by alternating reciting poetry and prosaic extracts. Powada narrates great deeds of heroic men and women in a very forceful and inspiring style. The Powada composed by Adnan, uh, Jnanadas, a contemporary poet of Chhatrapati Shivaji Maharaj, narrating the incidents of killing Afzal Khan and another one in the Battle of Sinhagad composed by Tulsidas, are two well-known examples of Powada. Powada क्या होता है? एक ड्रामेटिक नरेशन होता है।
जिसमें पहले पोइट्री और फिर प्रोसेक एक्सट्रैक्ट, इन दोनों को अल्टरनेटिवली परफॉर्म किया जाता है। पोवाड़ा में हम लोग क्या करते हैं, जो हीरोइक मैन और वुमेन है, उनके जो ग्रेट डीड्स हैं, उनके जो अच्छे अच्छे काम हैं, महान कार्य हैं, उनको इसमें नरेट किया जाता है और बहुत ही फोर्सफुल और इंस्पायरिंग स्टाइल में, ताकि लोग मोटिवेट हो सके। पोवाड़ा ज़्यादातर ज्ञानदास से कंपोज्ड किए जाते थे। ज्ञानदास कौन थे? कंटेम्परेरी पोइट थे छत्रपति शिवाजी महाराज के। कंटेम्परेरी मतलब प्रेजेंट के। और इसमें क्या है, उन्होंने एक इंसिडेंट्स को नरेट किया था जिसमें अफजल खान को मारा गया था और उसके साथ साथ एक और को जिसमें सिंहगढ़ में जो बैटल हुआ था, इसमें इन दोनों की जब मौत हुई थी तो उसको इन्होंने नरेट किया था इस इंसिडेंट्स को। और इसको कंपोज किया था तुलसीदास ने और ये दोनों बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल्स हैं पोवाड़ा के। ब्रिटिश पीरियड में जो पोवाड़ास थे उसमें स्टोरीज़ को नरेट किया जाता था उमाजी नाइक की, छापेकर ब्रदर्स की, महात्मा गांधी की, इन सभी की स्टोरीज़ को नरेट किया जाता था ब्रिटिश पीरियड में। During the Samyukt Maharashtra movement the Powadas were used as a medium of creating public awareness. जो संयुक्त महाराष्ट्र के समय जो पोवाड़ास की मूवमेंट थी उसको हम लोग medium medium of creating public awareness की तरह यूज़ किया करते थे। तो पोवाड़ा को इस तरीके से यूज़ करना ताकि लोगों के अंदर अवेयरनेस जग जाए, वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि पोवाड़ा को इस मीडियम के तरीके से यूज़ किया जाता था कि जो लोग हैं उनके अंदर अवेयरनेस आए। अब बात करते हैं मराठी थिएटर की। तो theatre is a place और devoted to performance either solo और collective of performing art. Participation of the artist as well as the audience is essential for a successful performance. तो थिएटर जो रहता है वो एक जगह होती है जो कि परफॉर्मेंस पर डिवोट की जाती है, जिसमें या तो एक सोलो मतलब एक इंसान का या कलेक्टिव मतलब ग्रुप का परफॉर्मेंस होता है। और जो आर्टिस्ट की परफॉर्मेंस है और उसके साथ साथ ऑडियंस का भी साथ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है एक सक्सेसफुल परफॉर्मेंस के लिए, वरना आर्टिस्ट परफॉर्म कर रहे हैं और ऑडियंस सो रहे हैं, या फिर ऑडियंस अच्छे से आर्टिस्टों को देख रहे हैं बट उन लोगों की परफॉर्मेंस ख़राब है, तो शो अच्छे से बिल्कुल भी नहीं होगा। तो जब ऑडियंस होते रहेंगे, देखेंगे ही नहीं, इंपॉर्टेंस ही नहीं देंगे, तो आर्टिस्ट का कॉन्फिडेंस लो होगा and he will not be able to perform the show correctly. But if the audience is supporting the artist and they are very excited for the performance, then the artist will try his best, his or her best for in the performance. तो इस तरीके से सक्सेसफुल परफॉर्मेंस हो जाती है। The theatre comprises several factors. Theatre में बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे script, director, artist, makeup, costume, stage, art design, lighting arrangement, audience and critics. तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है इसमें, वरना इसके बिना एक शो नहीं हो सकता है। उसमें आपको लाइट्स चाहिए, कॉस्ट्यूम चाहिए, मेकअप करना पड़ेगा, डायरेक्टर चाहिए, स्क्रिप्ट लिखनी है, लाइटिंग अरेंजमेंट करनी है, तो बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत रहती है। Dance and music can also be a part of drama. Drama is usually enacted with the help of a dialogues. However, mime can also be used as a medium of expression.
तो ड्रामा जो होता है वो ज़्यादातर डायलॉग से ही होता है, बट एक्सप्रेशंस से भी कभी-कभी इसको किया जा सकता है। जो भोसले फैमिली थी तंजोर की, इसके जो रूलर्स थे वो ड्रामा पैट्रॉन्स ऑफ ड्रामा, मतलब कि इन लोगों का जो ड्रामा था वो एकदम पैट्रोनाइज्ड था। उन्होंने कुछ कुछ प्लेज लिखे थे जो कि, और कुछ कुछ प्लेज को इन्होंने संस्कृत प्लेज में भी ट्रांसलेट किया था। मतलब कि उन, उनमें से जो भोसले फैमिली थी तंजोर की, उनका जो ड्रामा था वो एकदम से पैट्रोनाइज्ड था और उसमें से कुछ लोगों ने प्लेज भी लिखे थे और उसके साथ साथ कुछ संस्कृत प्लेज को अपनी भाषा में ट्रांसलेट भी किया था। और इसके साथ साथ नाइनटीन्थ सेंचुरी में मराठी थिएटर का डेवलपमेंट शुरू हुआ था और इसके कर्ता धर्ता थे विष्णुदास भावे, ये फादर थे मराठी थिएटर के। और सीता स्वयंवर, जो सीता के वर को ढूँढने के लिए जो स्वयंवर हुआ था, उसकी प्ले इन्होंने लिखा था और इनका ये पहला प्ले था जो इन्होंने प्रेजेंट किया था। और मूवमेंट को स्टार्ट किया था विष्णुदास भावे ने, जो कि महाराष्ट्र में हिस्टोरिकल, माइथोलॉजिकल और फार्शियल स्टेज प्ले के साथ फॉलो हुआ। The farcical plays dealt with the social issues in a humorous way. जो भी सामाजिक इश्यूज़ हैं उनको कम करने के लिए इन लोग प्ले को रखते हैं और ह्यूमरस वे में, मतलब कि लोगों को हंसी भी आए इस तरीके से। शुरुआत में कोई भी स्क्रिप्ट नहीं यूज़ हुआ करती थी, बट उसके बट थोड़े समय बाद थोड़े थोड़े लिरिक्स लिखने लगे और डायलॉग्स को भी स्पॉन्टेनियस, स्पॉन्टेनियस डायलॉग मतलब कि बिना कोई स्क्रिप्ट के आप लोग स्टेज पे जाओ और ऑन the spot वो डायलॉग बोल दो। तो इस समय कोई स्क्रिप्ट नहीं लिखी जाती थी। जब भी आर्टिस्ट को लगता था कि ये पार्ट समझने में ऑडियंस को प्रॉब्लम होगी, हम लोग ये बिना डायलॉग के नहीं समझा सकते, तो वो वहाँ पे उसका यूज़ कर दिया करते थे। जैसे हम लोग बहुत सारे ऐसे शोज जानते हैं जिसमें वॉइस नहीं हुआ करती है, वो कुछ बोलते नहीं है, सिर्फ वो एक्टिंग करते हैं और हम लोग समझ जाते हैं। तो शुरुआत में कोई स्क्रिप्ट नहीं लिखी जाती थी, कुछ कुछ लिरिक्स रहती थी और कभी-कभी डायलॉग्स भी बोल दिया करते थे। बट उसके बाद जो वीजे कीर्तने आए, ये पहले ऑथर थे जिन्होंने स्क्रिप्ट लिखी थोरेल माधवराव पेशवे की 1861 में। पहली बार स्क्रिप्ट किसने लिखी थी? वीजे कीर्तने ने। Please underline it. और उसकी कॉपी को भी आगे अवेलेबल किया गया। This was the beginning of the tradition of having a complete written script ready before the staging a play. और ये पहली बार ऐसा हुआ था कि पूरी स्क्रिप्ट लिख गई, लिख दी गई हो प्ले होने के पहले। In the latter half of the nineteen century Balkrishna Bua Ichalkaranjikar made special efforts to introduce classical khayal music in Maharashtra. तो जो क्लासिकल ख्याल म्यूजिक हुआ करता था उसको मराठी थिएटर में इंट्रोड्यूस करने के लिए उन्होंने बहुत सारे एफर्ट्स किए। और उसके बाद उस्ताद अल्लाह दिया खान, उस्ताद अब्दुल करीम खान और उस्ताद रहीमत खान, इन्होंने भी कंट्रीब्यूट किया ग्रेट वे में। Their efforts helped in developing a taste for classical music among the audience in Maharashtra.
The growing popularity of classical music resulted in the origin of musical Marathi theatre. और इनके बाद जो क्लासिकल ख्याल म्यूज़िक आया महाराष्ट्र में तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया। और जैसे जैसे पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी वैसे वैसे जो ओरिजिन था म्यूज़िकल मराठी थिएटर का उसकी भी इम्पोर्टेंस भी बढ़ रही थी। The musical plays of Kirloskar Mandali became very popular. Sangeet Shakuntala written by Anna Saheb Kirloskar earned a great popularity. Another musical play Sharad written by Govind Ballal Deval is quite important. तो जो संगीत शकुंतला था वो अन्ना साहेब किर्लोस्कर ने जो लिखा था उसको बहुत ही ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली। और उसके बाद एक शरद एक म्यूजिकल प्ले था जिसमें डायलॉग्स नहीं थे, बस म्यूजिक था, तो इसको गोविंद बल्लाल देव, देवाल ने लिखा था और इनके जो प्ले थे इसको भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिली। As it comments in the humorous style on the evil custom of marrying young girls to aged man. तो इसमें कौन से सोशल इशू को लिया गया था, जो यंग गर्ल्स रहती हैं और उनको बूढ़े लो-, बूढ़े मैन के साथ शादी कर दी जाती है, तो इस सोशल इशू को लेकर ये परफॉर्मेंस हुई थी और ह्यूमरस स्टाइल में इसमें परफॉर्म किया था ताकि इस कस्टम को ख़त्म किया जा सके। Also plays such as Mooknayak written by Shripad Krishna Kolhatkar, Sangeet Manapanam written by Krishna ji Prabhakar Khadilkar and Ekach Pyala written by Ram Ganesh Gorkari. ये जो प्लेस थे ये मराठी थिएटर में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थे। अब हम लोगों को यहाँ पे एक कूल फैक्ट दिया गया है। खादिलकर रोड किचकावद, किचक, हाँ कीचक वध, जो खादिलकर थे उन्होंने कीचक वध मतलब कि कीचक की डेथ पर ये लिखा था। मेटाफोरिकल ड्रामा था जिसको डिनाउंस किया था इन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट के समय में। It was based on the certain event in the Mahabharata. जो कीचक वध हुआ था महाभारत में उस पर ये बेस्ड था पूरी तरीके से। Draupadi represented helpless mother India while Yudhishthir represented the moderates the and Bhim the extremist. Kichak represented the insolent viceroy Lord Curzon. तो द्रौपदी ने मदर इंडिया को रिप्रेजेंट किया था, युधिष्ठिर ने मॉडरेट और भीम को रिप्रेजेंट किया था और जो कीचक थे उन्होंने वाइस रॉय लॉर्ड कर्जन को रिप्रेजेंट किया था। The audience used to perceive the character in this fashion and feel energy enraged about the imperialistic attitude of the British government. और उसके बाद उन्हें मतलब कि अवेयरनेस क्रिएट करना चाहते थे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का कितना बुरा एटीट्यूड है। The popular plays written by Acharya Atre like Sashtang Namaskar, Udyacha Sansar, Ghar Baher etcetera help the Marathi theatre to sustain through a temporary decline. जो बहुत सारे पॉपुलर प्ले थे आचार्य अत्रे ने लिखे थे, जैसे साष्टांग नमस्कार, उद्याचा संसार और घरा बाहर, ये सभी ने मराठी थिएटर को सस्टेन करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प किया, बट इसमें थोड़ा बहुत डिक्लाइन भी आया था।
The recent plays based on the historical themes like Raigadala Jevha Jag Yete and Ithe Oshalala Mrityu by Vasant Kanitkar. तो ये सब मराठी प्लेस है दोस्तों, जैसे रायगढ़ाला जेवा जग येते और एक और है हम लोगों का इथे ओशालाला मृत्यु। तो ये वसंत कानेटकर ने मराठी प्लेस को लिखा हुआ था। ये सब रीसेंट हैं जो हिस्टोरिकल टाइम्स पर बेस्ड हैं। घाशीराम कोतवाल बाय विजय तेंदुलकर, घाशीराम कोतवाल भी इन्होंने लिखा था विजय तेंदुलकर ने, विजय तेंदुलकर। और तिलक आणि तिलक आणि Agarkar by Vishram Bedekar became very popular. और ये सब थोड़े बहुत प्लेस के नाम हैं और उनके राइटर्स कौन थे उनका नाम है। तो दोस्तों आपको एग्जाम में हो सकता है, रेयर चांस है कि आपको प्ले दे दे और फिर उसके राइटर्स का नाम लिखने बोले। In the do as directed as a table form, table form में आपको आएगा, एक टेबल फॉर्म में एक कॉलम में रहेगा ऑथर और एक कॉलम में रहेगा प्ले। तो इस तरीके से आप लोगों को फंसा सकता है, बट रेयर चांस है। फिर भी अगर आप लोगों को आउट ऑफ स्कोर करना है so you should focus on this. The Marathi stage continued to get enriched because of its varied subjects and type of the plays. Marathi stage लगातार ऊंचाइयों को छूता गया, आगे चलता गया, क्योंकि उसके वेराइड सब्जेक्ट्स थे और उसके प्लेज अलग-अलग टाइप्स के थे। Marathi stage artist of the bygone era, bygone era मतलब कि पहले के टाइम के जो मराठी स्टेज आर्टिस्ट थे उनके नाम हम लोगों को दिए गए हैं, जैसे Ganpat Rao Joshi, Narayan Rao Rajhans, more popularly known as Bal Gandharva, Keshavrao Bhosle, Chintaman Rao, Chintaman Rao Kolhatkar आणि Ganpat Rao Bodas are still remembered as a great actor. तो ये सब एक्टर्स थे पहले के टाइम पे और इन्हें आज भी याद किया जाता है। तो early Marathi plays were staged on open ground. पहले के टाइम पे मराठी प्लेज को ओपन ग्राउंड पे रखा जाता था। British first build closed theatre like play house Ripon and Victoria in Mumbai. पहली बार ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्लोज थिएटर को बनाया था, विक्टोरिया प्ले हाउस रिपन और ये सब मुंबई में। Thereafter the shows of Marathi plays gradually to to close theatre. उसके बाद ओपन ग्राउंड से वो क्लोज थिएटर में होने लगे। The renowned author poet Vishnu Vaman Shirwadkar, also known as Kusumagraj, wrote Nat Samrat, a play styled after Shakespeare well known play King Lear. तो विष्णु वामन शिरवाड़कर की एक पोयम थी हम लोगों की नाइन्थ स्टैंडर्ड में फर्स्ट चैप्टर में, इफ़ यू हैव रिमेंबर्ड। तो उसमें इन्होंने एक बहुत ही अच्छी सी लाइन लिखी थी, तिमिरा तुनी तेजा कड़े प्रभु अमुच्याने जीवना, मतलब प्रेयर था एक। तो उसमें इन्होंने कहा था कि अंधेरे से उजाले की तरफ हमारे जीवन को ले चलो। तो उससे, उस लाइन से इन्होंने हम लोगों को बहुत ज़्यादा प्रेरणा दी थी। बहुत ही महान लेखक हैं और इन्हें बहुत ज़्यादा पुरस्कार मिले हैं विष्णु वामन शिरवाड़कर को। इनका टोपन नाम मतलब कि पेट नेम क्या है, कुसुमाग्रज।
इन्होंने नट सम्राट लिखा था मराठी में और ये इनका प्ले किससे मिलता जुलता था? शेक्सपियर के प्ले से, विलियम शेक्सपियर के प्ले से, जो किंग लियर था, उससे मिलता जुलता था। It became very popular, बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ। उसके बाद Ganpat Rao Belwalkar, the tragic पेट्रोजोनिस्ट protagonist of Nat Samrat represents a blend of two well known personalities of early Marathi stage, Ganpat Rao Joshi and Nana Saheb Phatak. तो इन दोनों को मिलाकर, मतलब ब्लेंड मतलब मिक्सचर, तो इन दोनों को मिलाकर मराठी स्टेज आर्टिस्ट के उन्होंने प्रेजेंट किया था इस प्रोटेगोनिस्ट ड्रामा को, और गणपत राव बेलवेलकर ने इसे प्रेजेंट किया था। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री, अभी हम लोगों ने प्ले के बाद, प्ले की बात की, मराठी स्टेज की बात की, पपेट शोज़ की बात की, बहुत सारी चीज़ों को हम लोगों ने देखा। तो एंशियंट टाइम से जैसे मॉडर्न टाइम आया है तो बहुत सारे चेंजेस आए हैं, हर फील्ड में चेंजेस आए हैं, तो इस फील्ड में चेंजेस ज़रूर आए होंगे। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी चेंजेस आए हैं। पुराने टाइम पे कहाँ लोग लाइव शो किया करते थे, पहले पपेटरी शोज़ हुआ करते थे, मराठी स्टेज आया, उसके बाद थिएटर, मराठी थिएटर आया, फिर तमाशा, पोवाड़ा, कीर्तन, भजन, आखिरकार हम लोगों के पास है film industry. Cinema, cinema is a medium that brings art and technology together. Cinema एक वो मीडियम है जो कि आर्ट और टेक्नोलॉजी, कला और तंत्र को एक साथ लेकर आता है। With the technology of motion picture the film industry came into being. Motion picture मतलब कि जिस तरीके, जिसके बाद हम लोग कैमरा आया, कैमरे से हम लोग रिकॉर्ड करने लगे, चीज़ों को कैद करने लगे, तो उससे इस टेक्नोलॉजी से फिल्म इंडस्ट्री सामने आई। It gave rise to the era of the silent movies. उसके बाद जो एरा था एक साइलेंट मूवीज़ का, जो आलम एरा पहली पिक्चर हम लोगों की बनी थी, तो साइलेंट मूवीज़ पहले कैसी हुआ करती थी कि उसमें कोई भी आवाज़ नहीं हुआ करती थी, मात्र सब लोग एक्टिंग करते थे और उन एक्टिंग से हम लोग समझ भी लेते थे। So you also be knowing that आज भी हम लोगों के टाइम पे बहुत सारे ऐसे कार्टून्स हैं जो कि बिना आवाज़ के हैं। For example Oggy and the Cockroaches. Oggy and the Cockroaches हम लोग इंडिया में आवाज़ लगाते हैं उसमें, क्योंकि सरलता से, ताकि बच्चे उसको समझ जाएं। बट अगर वही कार्टून आप लोग फ्रेंच में देखोगे या किसी और कंट्री में देखोगे तो बहुत सारी कंट्री ऐसी हैं जो उसे बिना आवाज़ के प्ले करती हैं, because वो अपनी एक्टिंग से, आप लोग म्यूट करके कभी देखो उसको, तो म्यूट करके देखोगे आप लोग तो भी आप लोगों को समझ में आएगा कि आखिर हो क्या रहा है और क्या ये कहना चाह रहा है। तो इसीलिए इन सभी कार्टून्स को बिना आवाज़ के रखा गया। तो इसी तरीके से मूवीज भी बनती थी। फॉर एग्जांपल आप लोगों के पास है Tom and Jerry. Tom and Jerry की बात करें तो हम लोगों के पास बिना वॉइस के है, वो दोनों अपनी अपनी बातें कर लेते हैं और हम लोग समझ भी लेते हैं, एहसास ही नहीं होता है कि वो लोग बोलते नहीं हैं। तो इसी तरीके से साइलेंट मूवीज होती थी। बट उसके बाद जब टेक्नोलॉजी आई रिकॉर्डिंग की, साउंड रिकॉर्डिंग की, उससे इंट्रोड्यूस हुआ एज ऑफ साउंड मूवी।
उसके साथ साथ हम लोगों को मॉडर्न टाइम पे आ गए। अब मूवीज़ कितने टाइप की होती हैं? Types of movies important for do as directed, please underline it and mark it and read it. Underline करके सिर्फ नहीं छोड़ना है, उसको पढ़ना भी है। तो पहला है satirical movies, documentaries, advertising films, children film, movies about army, educational movies, movies narrating a story etcetera. तो सैटराइकल मूवीज़ मतलब सीरियस मूवीज़ जो बहुत ही ज़्यादा किसी भी सोशल इशू को लेके बहुत ही सीरियसनेस रहती है उसमें। फिर डॉक्यूमेंट्री आ गया, डॉक्यूमेंट्री मतलब किसी भी चीज़ पर बायोग्राफी बनाना। फिर आ गया हम लोगों का एडवर्टाइजिंग फिल्म, मतलब किसी चीज़ का प्रचार करते हुए। फिर आ गया हम लोगों का चिल्ड्रन फिल्म, किड्स, किड्स की जो मूवीज़ होती हैं। फिर आ गया मूवीज़ अबाउट आर्मी, किसी भी आर्मी पे मूवीज़ हो गई, for example Border. Educational movies, वो मूवीज़ जिससे हम लोगों को काफ़ी कुछ सीखने को मिले, जैसे हम लोगों का सुपर थर्टी था। मूवीज़ नरेटिंग अ स्टोरी, कोई भी वो मूवी जो स्टोरी को नरेट करे, तो इससे ये सभी हम लोगों की टाइप्स हैं। तो honour of, honour of making and releasing the first full length movie goes to Maharashtra. पहली मूवी किसने बनाई? महाराष्ट्र ने। और महाराष्ट्र आज भी फिल्म इंडस्ट्री के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। महाराष्ट्र से ज़्यादा कहीं भी इतना डेवलपमेंट नहीं है फिल्म इंडस्ट्री में। Maharashtra is also known as the land that nurtured the Indian film industry. Maharashtra, Maharashtra कौन सा लैंड है जहाँ से इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का जन्म हुआ। Contribution of Madan Rao Madhav Rao Pitale, the Patwardhan family of Kalyan, Harish Chandra Sakharam Bhatavdekar, also known as Save Dada, is very important in the development of Indian movies. इन सभी का कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा था। Later Gopal Ramchandra Torne, also known as Dada Saheb Torne, and A P Karandikar, S N Patankar, V P Divekar sought help from foreign technic-, technicians and made a movie entitled Pundalik. तो इन सभी ने फॉरेन टेक्निक्स की हेल्प ली, टेक्नीशियंस की, और टेक्नोलॉजी में थोड़े बहुत चेंजेस लाए, और इन्होंने सीखा कि किस तरीके से हॉलीवुड मूवीज़ में इतने सारे इफ़ेक्ट्स रहते हैं। तो उन सभी की मदद से इन्होंने पहली पिक्चर बनाई पुंडलिक, वो रिलीज़ हुई मुंबई में 1912 में। उसके बाद राजा हरिश्चंद्र, राजा हरिश्चंद्र नाम की एक मूवी रिलीज बनाई, डायरेक्ट की दादा साहेब फाल्के ने, और पहली थी जो कम्प्लीटली वो मूवी इंडिया में बनी थी, और वो रिलीज़ हुई मुंबई में 1913 में। महाराष्ट्र फेमस है और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा फेमस है Mumbai. He also created silent movies named as Mohini Bhasmasur, Savitri Satyavana, also documentaries on the rock cut caves of Verul and pilgrim centers and Nasik and Trimbakeshwar.
तो इन्होंने बहुत सारी मूवीज़ बनाई, साइलेंट मूवीज़ भी बनाई जैसे मोहिनी भस्मासुर, सावित्री सत्यवान, और डॉक्यूमेंट्रीज़ भी बनाई अजंता एलोरा केव्स पे, पिलग्रिम सेंटर्स पे, नासिक के और त्र्यंबकेश्वर पर। Later a tradition of making a movies on historical and mythological subjects came into being. उसके बाद किसी के दिमाग में इस बात का जन्म हुआ कि हम लोग मूवीज़ को हिस्टोरिकल और माइथोलॉजिकल सब्जेक्ट्स पर भी बना सकते हैं। तो उसमें आनंद राव पेंटर एक पहले इंसान थे जिन्होंने एक साइन कैमरा का यूज़ किया। Cine camera of Indian make also got interested in the making of movies. तो ये सिर्फ कैमरा साइन कैमरा थे, इंडिया का कैमरा बनाया करते थे, बट उसके बाद इनको इंटरेस्ट आ गया मूवीज़ बनाने में भी। His cousin Baburao Painter also known as Mistry made Sairandhri in 1918। उसके बाद इनके कजिन जो बाबूराव पेंटर थे उन्होंने भी एक मूवी बनाई जिसका नाम था सैरांध्री। गाइस मैं बोल नहीं रहा हूँ तो आप लोग अंडरलाइन नहीं करेंगे ऐसा नहीं है, जितनी भी मूवीज़ हैं और उसके डायरेक्टर आर्टिस्ट उन सभी को अंडरलाइन करते चलें। बहुत ही लंबा चैप्टर है, मुझे पता है बोर हो रहा होगा, बट चैलेंजेस नहीं रहेंगे तो आप लोगों को क्या मज़ा। अगर सब चीज़ सिंपल हो जाए तो क्या फ़ायदा। So we have to study properly, please underline everything. He made the first historical movie Sinhagad. इन्होंने पहली हिस्टोरिकल मूवी बनाई Sinhagad, which was a silent one, एक साइलेंट मूवी थी। उन्होंने फिर हिस्टोरिकल मूवीज बनाई जैसे कल्याणचा खजीना, बाजी प्रभु देशपांडे and Netaji Palkar. He also made a movie on a realistic social issue entitled Savkari Pash. उन्होंने एक सोशल इशू पर भी एक मूवी बनाई जिसका नाम था सावकरी पश। 1925 में बालाजी पेंढरकर ने एक मूवी बनाई जिसका नाम था Bajirao Mastani. However the British government suspected it to be a medium of spreading nationalistic sentiments and it was banned. और ये मूवी तो बनाई, लेकिन उसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट को ऐसा लगा कि ये जो मूवी इन लोगों ने बनाई है इसमें कुछ नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट्स हैं, मतलब कि नेशन के बारे में कुछ फीलिंग्स हैं, इसीलिए उन्होंने सोचा कि इस सभी को फैलाना गलत होगा, गलत असर पड़ सकता है हम सभी के ऊपर, इसीलिए उन्होंने उस मूवी को बैन कर दिया। Kamlabai Manglu Mangrulkar was the first women producer, पहली women producer, guys underline it, अगर आप समझदार होंगे तो बोलने से पहले ही अंडरलाइन कर लिया होगा। तो कमलाबाई मांगरुलकर पहली ऐसी वुमेन प्रोड्यूसर थी। उन्होंने प्रोड्यूस किया सावल्य तांडेल को और पानादाई को, हिंदी मूवी थी ये। Ram Shastri a movie made by Prabhat company in 1944 became very popular. Ram Shastri एक मूवी बनाई थी प्रभात कंपनी ने 1944 में, बहुत ही ज़्यादा ये पॉपुलर हुई। In the post independence period a few movies were made on historical themes. Post independence period means after independence, कई मूवीज ऐसी भी बनाई गई जो हिस्टोरिकल थीम्स पर बेस्ड थी। Acharya Atre made a movie on the life of Mahatma Phule and Vishram Bedekar made movie on the life of Vasudev Balwant Phadke. तो आचार्य अत्रे ने मूवी बनाई महात्मा फूले पे, विश्राम बेडेकर ने मूवी बनाई वासुदेव बलवंत फड़के पे। Dinkar D Patil made a movie entitled Dhanya Te Santaji Dhanaji.
तो दिन दिनाकर डी पाटिल ने ये मूवी बनाई और फिर Bal Shivaji the movie made by Prabhakar Pednekar also needs a special mention. उसके बाद जो प्रभाकर पेडनेकर ने बाल शिवाजी मूवी बनाई थी वो भी एक स्पेशल मेंशन इसमें डिजर्व करता है। Saint Tukaram is a movie to have receive international acclaim. International acclaim मतलब कि ये पूरे वर्ल्ड में ये मूवी चलाई गई है और इसे बहुत सारे अवार्ड मिले हैं फिल्म फेस्टिवल में। तो ये सेंट तुकाराम जो मूवी थी संत तुकाराम, इसे महाराष्ट्र में बनाया गया but it was played all over the world, बहुत ही ज़्यादा फेमस हुई थी। और इसे दिखाया गया था फिल्म फेस्टिवल में पेरिस में। Vishnu Pant Pagnis acted as Tukaram in this film. Vishnu Pant Pagnis, इन्होंने हीरो का रोल किया था इस फिल्म में। हीरो कौन? संत तुकाराम। सो गाइज ये छोटी बात नहीं है, फिल्म फेस्टिवल, वो भी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, और उसमें हमारे इंडिया की, हमारे महाराष्ट्र की एक मूवी चलाई जाए। सोचिए यहाँ की मूवी पेरिस में, और वो टाइम पे, आज का टाइम नहीं, आज के टाइम पे तो हमारे पास कितनी टेक्नोलॉजीज है, at that time we have not that much technique techniques, तो उस टाइम पर भी हम लोगों ने इतनी बढ़िया मूवी बनाई। सोच सकते हैं आप लोग कितना आ, महान है हम लोगों का देश। Historical movies were also made in Hindi. Historical movies को फिर हिंदी में भी बनाने जाने लगा। The Hindi movies made in the pre independence period, pre independence period में जो हिंदी मूवीज़ थी उनका नाम है सिकंदर, तानसेन, सम्राट चंद्रगुप्त, पृथ्वी वल्लभाई, पृथ्वी वल्लभ एंड मुगले आजम। मुगले आजम भी दोस्तों प्री इंडिपेंडेंस की है। Were made with a historical backdrop. Doctor Kotnis की अमर कहानी was based on a true story. Doctor Kotnis को आप लोग जानते होंगे दोस्तों, आप लोग गूगल पे सर्च करें, इनकी बायोग्राफी पढ़े, बहुत ही ज़्यादा प्रेरणा मिलेगी। तो ये ट्रू स्टोरी पर बेस्ड थी इनकी movie. The movie based on the Indian struggle, Indian struggle पर जो मूवीज़ थी उनके नाम है आंदोलन, झांसी की रानी, ये सब भी एक स्पेशल मेंशन डिजर्व करते हैं। अब बात करते हैं प्रोडक्शन स्टूडियोज़ की। Guys market it can be come for the do as directed production studios in Maharashtra या फिर मुंबई। तो Bombay Talkies, Rajkamal production, R K studios, Navketan etcetera played a significant role in the development of the Indian film industry. अब बात करते हैं entertainment and professional opportunities, that is our last part and it is present in every lesson. So as you know that the process of making a movie is a very long, और मूवी हम लोग जब भी बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत रहती है। तो उसमें आपको डायरेक्टर चाहिए, प्रोड्यूसर चाहिए, कोई ऐसा एक्सपर्ट चाहिए जो आपको उस टाइम के बारे में बता सके। मतलब in the short you can say you need a historian. और हम लोग इसमें पढ़ेंगे अभी, तो उसके साथ साथ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो जाती हैं, वो भी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़, अच्छे पैसे आप लोग कमा सकते हैं। तो student of history can avail, जो हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं वो इन सभी में जा सकते हैं। ये सब आपको क्यों दिया जा रहा है दोस्तों हर चैप्टर में? ये आपको समझाने के लिए दिया जा रहा है, इसलिए नहीं कि आप लोग इनको रट्टा मार लें और एग्ज़ाम में लिख लें, तीन में से तीन आपको मिल जाए, बढ़िया है। ऐसा नहीं, आपको एक आइडिया दिया जा रहा है कि आप लोग हिस्ट्री में भी जा सकते हैं, because लोग ज़्यादातर साइंस ले लेते हैं फिर इंजीनियरिंग कर लेते हैं, तो इसीलिए ऐसा अवेयरनेस क्रिएट किया जा रहा है कि भाई हिस्ट्री वो अकेला मत छोड़ो, वो भी किसी से कमज़ोर नहीं है। तो ड्रामा, ड्रामा में आपको क्या-क्या मिलेगा? In order to achieve accuracy of stage backdrop on the stage, deep knowledge of the history of art and architecture of the concerned period is essential. Expert in this field can work as a art director और कंसल्टेंट। तो अगर आप लोगों को एक्यूरेसी अचीव करनी है तो आप लोगों को जो बैकड्रॉप है स्टेज का और जिस पीरियड के बारे में आप लोग ड्रामा लिख रहे हो या फिर कर रहे हो उसकी जानकारी रहनी चाहिए। उस टाइम पे कौन कैसे बोलते थे, शुद्ध हिंदी में बोलते थे या शुद्ध मराठी में बोलते थे, मराठी में किन वर्ड्स का उपयोग आज करने लगे पहले नहीं करते थे, और उस टाइम पे लोगों के कपड़े कैसे रहा करते थे, उनके खान पान कैसे थे, और क-, कौन से कॉइन्स इस्तेमाल किया करते थे, ज़्यादातर किस टाइप, किस टाइप की राजा पनिशमेंट दिया करते थे। So if you are knowing all these things then you can work as a consultant और art director in the drama. तो ये सभी चीज़ें अगर आपको मालूम है तो आप लोग अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज़ गेन कर सकते हो। The script writer as well as dialogue writer need assistance of expert. Script जो लिख रहा है उसको एक्सपर्ट चाहिए कि भाई कैसी भाषा में लिखूँ स्क्रिप्ट, क्या शुद्ध हिंदी में वो बोला करते थे, शुद्ध हिंदी में बोलते थे तो बताओ ये कैसे बोलेंगे, तो फिर वो मदद करेंगे। तो ये सभी को असिस्टेंस चाहिए रहती है एक्सपर्ट्स की लैंग्वेज में। और आपको अगर हिस्ट्री में एक्सपर्टनेस हासिल हो गई तो आप लोग कुछ भी कर सकते हो। It is not very difficult to become expert in history. History में एक्सपर्ट बनना कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि हम लोगों को ज़्यादा लंबी हिस्ट्री नहीं पढ़नी है। Just we have to study about the thousand years, mostly हज़ार साल की हिस्ट्री बस आपको याद रखनी है, क्योंकि उसके पहले की तो जानकारी किसी को भी नहीं होगी ज़्यादातर। तो सोचिए आप लोग हज़ार साल की हिस्ट्री नहीं याद कर पा रहे हैं, वहीं आप लोग अपने मोबाइल की कंप्यूटर की बात करें तो वो पूरा one thousand twenty four G B इतना स्पेस तो होता ही है कंप्यूटर का। तो उतनी स्पेस वो कैसे रख सकता है? उतने में चाहें आप लोग तो हज़ार साल की हिस्ट्री उसमें लिख सकते हैं और वो याद भी रखेगा, आपको दिखाएगा भी, आपको समझाएगा भी। तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते? हम लोग जब कंप्यूटर बना सकते हैं तो हम लोग अपने दिमाग में वो चीज़ों को बैठा क्यों नहीं सकते हैं? आपको दस चैप्टर नहीं याद हो रहे हैं, कंप्यूटर में वो दस चैप्टर पीडीएफ में सेव रहते हैं और जब चाहो आप लोग डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद भी वो भूलता नहीं है, वो फिर दूसरे को दिखाता है डाउनलोड करने के लिए। That I am using the P D F, हम मैं एक पीडीएफ का यूज़ करता हूँ टेक्स्ट बुक का। तो सोचिए मेरी मोबाइल में सभी टेक्स्ट बुक के पीडीएफ हैं, तो ये कैसे याद रखता है? तो उसी तरीके से हमें भी याद रखना है। तो हिस्ट्री में भी आपको ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। चलिए अब सिनेमा की बात करते हैं। सिनेमा में कैसे अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी? एटमॉस्फेयर बनाना है, मतलब कि किस तरीके से उस टाइम का वातावरण रहा होगा, लोगों का हाव भाव कैसा रहा होगा, वैसा लगना चाहिए एकदम। जैसे अगर आप लोग रामायण या महाभारत पे बेस्ड मूवीज़ देखते हो तो आपको ऐसा लगता है आप उसी टाइम में चले गए हो, तो ऐसा लगना चाहिए।
फिर आपको ज्वेलरी मालूम रहनी चाहिए कि लोगों, उस समय लोगों का पहरावा कैसा था, मेकअप कैसा किया करते थे, हेयर स्टाइल्स कैसी रहा करती थी। वरना आप लोग पिछले के टाइम पे वो रॉक स्टार वाला हेयर कट करवाओगे राजा महाराजा का तो कैसा चलेगा। So this is, this should not be done, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए आपको डीप नॉलेज रहनी चाहिए। तो scholars of history can work in this field as art director और consultant to the art director. फिर उसके बाद मूवीज़ जब लिखते हैं हम लोग, पहले मूवीज़ को लिखा जाता है तो उसमें डायलॉग्स चाहिए मूवी के, और knowledge of cultural and language as spoken in the concern period is necessary. कौन सी लैंग्वेज बोली जाती थी और किस तरीके से उनका कल्चर था, वो नॉलेज रखना उसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो एक्सपर्ट्स इन इस फील्ड में बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ को हासिल कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों हम लोगों का छठ छठा चैप्टर, सिक्स्थ चैप्टर, और बहुत लंबे इंतज़ार के बाद ख़त्म हुआ है। मुझे लगता है आप लोग बोर होंगे, हो गए होंगे, but don't worry guys, we will study the next chapter in the next lecture and this chapter is very short, I think four five pages का है, so we will complete it soon. फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों अगर आप लोग जुड़े हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते चलें ताकि मैं और जोश के साथ वीडियोस को अपलोड करूँ और आपको पढ़ाते रहूँ। So guys, bye for now, we will meet in the next video, see you soon.